दूर किसी जंगल में एक कालू कववा और चिडिया रहते थे दोनों में गहरी दोस्ती थी वो चिडिया तो मन की बहुत अच्छी चिडिया थी जबके कववे का मन बहुत बुरा था चिडिया बहुत मेहनती थी, वो हर समय कोई ना कोई काम करती रहती, जबके कालू कववा कोई काम ना करता था, और हर समय चिडिया से कुछ ना कुछ मांग कर खाता रहता था, चिडिया ने अपने पास काफी भोजन जमा किया हुआ था, कालू कववे की नजर हर समय चिडिया के जमा किये हुए भोजन पर ही रहती काश के ऐसा हो चुडिया का सारे का सारा भोजन मेरा हो जाए मैं ऐसा क्या करूँ कि चुडिया का भोजन मेरा हो जाए लगता है मुझे थोड़ा थोड़ा करके चुडिया का भोजन चुराना ही होगा ऐसे चिडिया का सारे का सारा भोजन ही मेरा हो जाएगा और चिडिया तो भुत्तु है उसे कभी पता नहीं चलेगा कि उसका भोजन मैं चुरा रहा हूँ और फिर कव्वा ऐसे कहकर चिडिया के घर की तरफ चला जाता है वो चिडिया अभी भोजन की खोज में घर से बाहिर गई हुई थी कवा उसके घर से थोड़े चावल के दाने लेता है और अपने घर चला जाता है चिडिया भी भोजन ढोंड कर वापस आ जाती है आप मेरे पास काफी भोजन जमा हो चुका है अब जंगल से बहुत मुश्किल से भोजन मिलता है लेकिन मुझे अब किसी बात की चिंता नहीं है क्योंके मेरे पास इतना भोजन तो जमा है कि सूखे का मोसम आसानी से निकल जाएगा और अगर किसी और पक्षी को भोजन की जरूरत हुआ करेगी तो मैं उसकी मदद भी जरूर कर दिया करूँगी और फिर रात हो जाती है और चिडिया सो जाती है अगली सुभा चिडिया फिर से जल्दी उड़ जाती है आज मैं ऐसा करती हूँ कालू कववे को भी साथ ले जाती हूँ वो भी अपने लिए कुछ भोजना कठा कर ले उसे अपने आप तो ये ख्याल आएगा नहीं और फिर चिडिया कालू कववे के घर की दरफ चली जाती है कालू कववा तो आराम से सो रहा था कालू उठ जाओ, देखो सुरज कहां तक आ गया है और तुम अभी तक सोय हुए हो हाँ चिडिया बताओ, क्यों सुभा सुभा है शोर मचा दिया तुमने आकर कालू, मैं तो भोजन की कोच में जा रही थी सोजा तुम्हें बीर जाते जाते साथ ले जाओ तुम भी अपने लिए कुछ भोजन अकठा कर लो अब जंगल में सूखे का मोसम आने ही वाला है बर साथ न जाने कब होगी अगर तुम्हारे पास भी कुछ भोजन रखा होगा तो तुम्हें कोई चिंता नहीं होगी चिडिया, मैं तो कल सारा दिन ही भोजन की कोच में निकला रहा हूँ और मैंने थोड़ा सा भोजन जमा भी कलिया है वो देखो उस थेले में आज तो मुझे थोड़ी थकावट महसूस हो रही है मैं थोड़ी देर बाद ही जाऊंगा, तुम जाओ अच्छा कालू, जैसे तुम्हारी मर्जी मैंने तो सोचा था कि दोनों दोस साथ में जाएंगे और फिर रानो चिडिया वहां से चली जाती है जैसे ही रानो चिडिया जाती है तो कवा फिर से चिडिया के घर की तरफ जाता है कवा रानो चिडिया के घर से एक थैला गंदम के दानों का उठाता है और वापस अपने घर आ जाता है चिडिया को भी जो थोड़ा बहुत भोजन मिलता है लेकर वापस घर आ जाती है ये मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे मेरा जमा किया हुआ भोजन कम होता जा रहा है शायद मेरा वहम है चिडिया बहुत थकी हुई थी इसलिए वो थोड़ा भोजन खाती है और सो जाती है ऐसे ही हर रोच कवा चिडिया का भोजन चुरा कर लाता रहा और फिर चिडिया के घर का सारा भोजन खतम हो जाता है हाई बगवान मेरा तो सारे का सारा भोजन ही कोई चुरा कर ले गया है बस ये चंताने चावल के ही बचे है वो चोर कुछ ज्यादा ही जालम है जिसने मेरा सारा भोजन ही चुरा लिया मैं अभी कवे के पाच आती हूं वो चोर को ढूरने में जरूर मेरी मदद करेगा फिर रानो चिडिया कवे की तरफ चली जाती है और जब वो कवे के घर जाती है तो कवे का घर भोजन से भरा दे कर हैरान हो जाती है कवे भेया, ये इतना सारा भोजन तुम्हारे घर में कैसे आया बहनत से आया, और क्या बैठे बठाया आ गया तुम बताओ, तुम्हारे पास कितना भोजन जमा हो गया है मुझसे तो ज्यादा ही जमा हो गया होगा कवे मेरा तो सारा भोजन ही को चुरा कर ले गया चुडिया फीर तो तो तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ अच्छा अब तुम जाओ मैंने थोड़ा आराम करना है जैसे भी भोजन ढूनते ढूनते बहुत धग गया हूँ ऐसे कहते हुए कालू कववा आंखे बन करके सो जाता है और वो मासूम चुडिया वहां से चली जाती है ऐसे ही रात हो जाती है कवे के दरवाजे पर दस्तक होती है कौन आगया कमबख्त इस समय और कववा दरवाजा खोलता है वहां एक यातरी बक्षी खड़ा था कवे मैं यातरी हूँ बहुत दूर से आया हूँ और मैंने साकर की तरफ जाना है मुझे भूख बहुत ज़्यादा लगी हुई है अगर आपके पास कुछ खाने को है तो मुझे दे दो पहले तो तुम्हे शरमानी चाहिए इतनी रात को मुँ उठा कर आगे हो और मेरी नीद खराब कर दी और दूसरा यहां मैं तुम्हें भोजन बांटा नजरा रहा हूँ कालुकवा ऐसा कहकर दरवाजा बंद कर लेता है और फिर वो यातरी पक्षी चुडिया के घर की तरव जाता है वो यातरी चुडिया के दरवाजे पर दस्तक देता है चुडिया दरवाजा खोल देती है चुडिया मैं यातरी हूँ बहुत दूर से आया हूँ और मुझे साकर की तरव जाना है मुझे भूक बहुत ज़्यादा लगी हुई है अगर तुम मुझे कुछ खाने को दे दो तो ये तुम्हारी कृपपा होगी मुझे गरीब पर आप ठहरें यहां मेरे पास कुछ चावलों के दाने बड़े है मैं आपको वो लाकर देती हूँ और फिर चिडिया चावलों के दाने उस जातरी पक्षी को लाकर दे देती है मेरे पास पस यही दाने बड़े थे अगर और कुछ होता तो मैं आपको वो भी दे देती बेटी तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है तुम्हारे पस पस यही दाने थे वो भी तुमने मुझे दे दिये और एक वो कववा है जो तुम्हारे पडोस में रहता है उसका घर भोजन से बरा पड़ा था उसने फिर भी मुझे बेज़त करके अपने घर से निकाल दिया भगवान तुम्हारे घर को हमेशा भोजन से बरा रखे ऐसा कहे कर वो पक्षी वहां से चला जाता है जब चिडिया अपने घर के अंदर आती है तो वहां एक चक्की पड़ी होती है ये चक्की कहां से आई मेरे घर में चिडिया उस चक्की को देख कर बहुत हैरान होती है ऐसे ही वो चिडिया सो जाती है तो उसके सपने में वो ही यातरी पक्षी आता है चिडिया ये चक्की मैंने तुम्हें दी है ये कोई आम चक्की नहीं बलके जादोई चक्की है इस चक्की में से भोजन हमेशा निकलता रहेगा ये मैंने तुम्हें तुम्हारी नेकी के बदले में दी है तुम ऐसे ही सब की मदद करती रहना और चिडिया की आँख खुल जाती है चिडिया उस पक्षी की बातों से बहुत हैरान थी वो उस चक्षी को गुमाती है तो सच में उस चक्षी में से भोजन निकलने लग जाता है चिडिया बहुत खुश थी क्योंके अब उसकी भोजन ढोडने की चिंदा खतम हो चुकी थी आज मुझे फिर से चिडिया के घर जाकर देखना चाहिए अगर उसने थोड़ा बहुत भोजन जमा किया हुआ तो वो मैं चुरा लाँगा ऐसा कहते हुए कवा फिर से चिडिया के घर जाता है लेकिन जब वो दरवाजे पर पहुँचता है तो ये देखकर हैरान हो जाता है कि चिडिया चक्य गुमा रही है और उसके अंदर से भोजन निकल रहा है वा चिडिया वा मैं इतनी मेहनज से भोजन चोरी करूं और तुम बैठे बठे चक्य से निकाल कर भोजन खाओ ऐसा कैसे हो सकता है मुझे चिडिया का घर से बाहर निकलने का इंतजार करना होगा और फिर मैं इस चक्य को अपने घर ले जाओंगा और फिर कवा ऐसा ही करता है वो चिडिया के घर के पास ही चुपकर बैठ जाता है जैसे ही चिडिया घर से बाहर निकल दी है वो चिडिया के चक्य उठाकर अपने घर ले आता है अब मैं इस में से भोजन निकालता रहूँगा और कवा उस चक्य को फेरने लग जाता है लेकिन ये क्या उस चक्की में से भोजन की बजाए पानी निकलना शुरू हो जाता है हाई ये क्या इस चक्की में से तो पानी निकल रहा है अब मैं क्या करूँ इस पानी को कैसे रुकूँ वो पानी तो अब रुकना ही नहीं था क्यूंकि उस जादोई चकी ने कवे को उसके लालच की सज्ञा देनी थी ओ देखते ही देखते कवे का सारा घर पाने से भर गया और कवा उस पाने में डूप कर ही मर गया इस कहानी से हमें सीख मिलती है जो किसी कमजोर के साथ बुरा करता है अंत में उसका भी बुरा ही होता है प्यारे दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताना और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर बताना